प्यारे भाईयों और बहनों, आज कंग्रस जन और देश के नागरिक हमारे शहीदों को श्रदानजली एवं सैनिकों के शौरिय को नमन करने के लिए पूरे देश में शहीदों को सलाम दिवास मना रहे हैं। मैं खुर को उनके साथ जोरती हूँ। गलवान गाठी लदाक में चीनी गुस्पैट को रोपते हुए हमारे बीस सैनिक विर्गती को प्राप्ट हुए। देश उनके बलिदान के लिए सदै अबहारी रहेगा। हमें हमारे सैनिकों और सिनाव पर नाज है। देश सुरक्षित है क्योंकि हमारी सैना प्राणों की बली देकर भी देश की हिफाज़त लगतार करती है। कंग्रेस पार्टी और हर देश वासी हमारी सेना और सैनिकों के प्रती आदरभाव व्यक्ट करते हुए मजबूती के साथ खरे रहने के संकल्प को फिर धोराते हैं। आज जब भारत चीन सीमा पर संकत किस्तिती है तो केंद्र सरकार अपनी जिम्मेदारे से पीछे नहीं आग सकती। प्रदन मंत्री कहते हैं कि हमारी सीमा में कोई गुस्पैट नहीं कुई पर दूसरी और रक्षा मंत्री तता विदेश मंत्राले बरे संक्या में चीनी सैनिकों की मुझूर्गी एवं अनेकों बार चीनी गुस्पैट की चर्चा करते हैं। हमारी फौज के जैनरल, रक्षा एक्सपर्ट, एवं समचार पत्र, सतिलाइट तस्फीरे दिका कर भी चीनी गुस्पैट की पुष्टी कर रहे हैं आज जब हम शहीदों को नमन कर रहे हैं तो देश जाना चाता है कि अगर चीन ने लदाक में हमारी सरजमी पर खब्जा नहीं किया जैसा प्रदान मंतरी कहते हैं तो फिर हमारे बीस सैनिकों की शहादत क्यों और कैसे हुई चीन की सिनाओ द्वारा घुस्ताखी करके लदाक इलाके में कब्जा की गई हमारी सरजमी को मोदी सरकार कब और कैसे वापस लेगी क्या चीन वारा गलवान घातिव पंगों सो इलाके में ने निर्मान और ने बांकर बना हमारी बुभाग्य अकंदता का उल्लांगत किया जा रहा है क्या प्रदान मंत्री इस तिपी पर देश को विश्वास मिलेंगे आज पूरा देश सेना और सेनिकों के साथ अधिक रूप से करा है सरकार को चाहिए कि बढ़तिया सेना को पूरा समर्तन सयोग और ताखत दे यहीं सची देश बक्ती है जै फिन